दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं टोटल चार शेयर के बारे में। जी हाँ दोस्तों, SUZLON एनर्जी के बारे में, JP POWER के बारे में, VIKAS LIFE CARE LIMITED के बारे में और साथ ही साथ TTML के बारे में। चारों शेयर्स को लेकर कुछ बड़ी अपडेट यहां पर निकल कर आई है जो कि इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं, तो वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। सबसे पहले बात करने वाले हैं SUZLON एनर्जी के बारे में और साथ ही साथ JP POWER के बारे में। कल के दिन जैसा कि मैंने आपको बताया भी था अपने लास्ट वीडियो में कि इन दोनों शेयर्स को एएसएम लिस्ट की लॉन्ग टर्म की स्टेज वन और स्टेज थ्री के अंदर इंक्लूड किया गया है, जिस कारण से आज के दिन आपको इन दोनों शेयर्स के अंदर सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। यही हुआ। अगर आप SUZLON एनर्जी का चार्ट पैटर्न भी देखेंगे तो आज के दिन हमें फर्स्ट सेशन में इस शेयर के अंदर थोड़ी बहुत करेक्शंस भी देखने को मिले, लेकिन उसके बाद सडनली हमें इस शेयर्स के अंदर पाँच परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिल चुका है। हालांकि इस अपर सर्किट के पीछे एक बड़ी वजह निकल कर आई है जो कि आप सभी को जानना बेहद ज़्यादा जरूरी है। और वहीं अगर JP POWER के बारे में भी बात करें तो यहां पर भी आप देख सकते हैं आज के दिन हमें इस शेयर्स के अंदर काफी ज्यादा अप एंड डाउन्स देखने को मिले हैं, लेकिन अल्टीमेटली JP POWER के अंदर भी जो क्लोजिंग निकल कर आई है वो एक पॉजिटिव क्लोजिंग निकल कर आई है। तो इन दोनों शेयर्स के अंदर जो आपको तेजी देखने को मिल रही है वो तेजी का सबसे बड़ा कारण है IEA की रिपोर्ट। जी हां दोस्तों, IEA की जो रिपोर्ट यहां पर निकल कर आई है जिस कारण से इन दोनों शेयर्स के अंदर आपको इतनी बड़ी तेजी देखने को मिल रही है। यानी कि एएसएम लिस्ट की में होने के बावजूद आज के दिन इन दोनों पेनी शेयर्स ने पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। यही रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए एक बहुत बड़ी खबर है। बात करें कि IEA की तरफ से क्या रिपोर्ट निकल कर आई है तो आप देख सकते हैं चौदह जनवरी दो हज़ार बाईस आज ही के दिन की ये न्यूज है जिसमें IEA की रिपोर्ट में बताया गया है कि इंडिया की जो रिन्यूएबल एनर्जी की ग्रोथ है वो आने वाले फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार चौबीस तक लगभग तीस परसेंट से ग्रो होने वाली है। कंप्लीट न्यूज भी आप देख सकते हैं, India's renewable energy is expected to increase by thirty percent by two thousand twenty four relative to two thousand twenty one according to a recent report by the International Energy Agency. तो यहां पर अगर किसी और की रिपोर्ट निकल कर आती तो यहां पर हम मान भी लेते कि ठीक है यहां पर तेजी देखने को मिल सकती है, लेकिन IEA की तरफ से जो रिपोर्ट निकल कर आई है और जैसा कि अगर आपको पता होगा, अगर आपने पहले भी IEA की रिपोर्ट को फॉलो किया होगा तो कि यहां पर जो सटीक इंफॉर्मेशन है वही हमें देखने को मिलती है। तो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी की तरफ से जो ये न्यूज़ देखने को मिल रही है, इसी के बाद आज के दिन पावर सेक्टर कंपनियां काफी ज्यादा फोकस में देखने को मिली और सबसे ज्यादा वो कंपनियां सबसे ज्यादा फोकस में देखने को मिली जिस पर रिटेल इन्वेस्टर्स का काफी ज्यादा अभी यहां पर भरोसा है। आप देख सकते हैं इस रिपोर्ट में आगे लिखा गया है कि it added that it was driven by state and central auctions And India target 450 gigawatt of installed renewable capacity. तो अल्टीमेटली SUZLON के शेयर होल्डर्स के लिए तो ये बहुत बड़ी न्यूज़ देखने को मिल रही है, क्योंकि कल के दिन भी मैंने आपको बताया था कि रिलायंस इंडस्ट्री लगभग 5.9 यानी कि ऑलमोस्ट छह करोड़, छह लाख करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट गुजरात के अंदर क्लीन एनर्जी पर करने जा रही है और सबसे ज़्यादा बेनिफिट उसमें SUZLON एनर्जी को ही मिलने वाला है। तो यदि आपने SUZLON एनर्जी के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो यहां पर आप अपनी पोजीशंस को कंटिन्यू करते हुए चल सकते हैं। अब बात करें सेकंड बड़ी अपडेट्स की, तो SUZLON एनर्जी के अंदर आज के दिन हमें अगेन कुछ बड़ी बल्क डील्स भी देखने को मिली। आप देख सकते हैं सुबह नौ बजकर चौवालीस मिनट पर अड़सठ लाख अट्ठावन हजार छह सौ सात शेयर खरीदे गए हैं, जिसकी वैल्यू लगभग आठ करोड़ सैंतीस लाख रुपए बनती है। और बस यहीं से हमें शेयर्स के अंदर अपट्रेंड देखने को मिल चुका था। वहीं अगली बड़ी बल्क डील हमें सुबह बारह बजकर इक्कीस मिनट पर सैंतालीस लाख उनपचास हजार पांच सौ निन्यानवे शेयर्स की देखने को मिली, जहां पर पांच करोड़ अट्ठासी लाख रुपए के शेयर्स खरीदे गए हैं। और आज की सबसे बड़ी बल्क डील्स हमें सुबह एक बजकर छह मिनट पर देखने को मिली, जहां पर एक करोड़ बीस लाख तैंतीस हजार एक सौ अड़सठ शेयर्स खरीदे गए हैं, जिसकी वैल्यू लगभग चौदह करोड़ अड़सठ लाख रुपए यहां पर देखने को मिल रही है। तो SUZLON के अंदर बल्क डील्स कंटिन्यूसली बेसिस पर देखने को मिल रही है। और जैसा कि आपको पता है, कंपनी ने अभी अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट की डेट अनाउंस नहीं करी है, लेकिन आज की बड़ी अपडेट्स हमें देखने को मिल रही है कि एक्सपेक्टेड है कि 28 जनवरी के दिन आपको SUZLON एनर्जी के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। तो यदि आपने शॉर्ट टर्म पर्पज से भी SUZLON के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो यहां पर क्वार्टर थ्री के रिजल्ट का आप इंतजार कर सकते हैं। वहीं JP POWER के अंदर भी आज के दिन हमें काफी बड़ी बल्क डील्स देखने को मिली और साथ ही साथ वॉल्यूम के बेस काम भी आज के दिन हमें JP POWER के अंदर काफी अच्छा देखने को मिल रहा है। कल के दिन मैंने आपके साथ JP POWER को लेकर एक अपडेट शेयर करी थी, जिसमें JP POWER और जेपी एसोसिएट्स के बीच में मर्जर हो सकता है। यहां पर हमें इनसाइडर न्यूज आते हुए देखने को मिल रही है, लेकिन यहां पर बहुत सारे इन्वेस्टर्स की कल की वीडियो में क्वेश्चंस थे कमेंट्स बॉक्स में कि अगर ये मर्जर होता है तो क्या JP POWER को इसका बेनिफिट मिलेगा, और अगर मिलेगा तो क्या इसका बेनिफिट रिटेल इन्वेस्टर्स को मिलेगा। तो डेफिनेटली मैं आपके क्वेश्चंस का यहां पर रिप्लाई करना चाहूंगा कि अगर JP POWER और जेपी एसोसिएट्स का मर्जर होता है तो कंपनी का एक्सपांशन ही होगा और जो कंपनी की कैपेसिटी है, एम्प्लॉय कैपेसिटी है, कंपनी का वर्किंग परफॉर्मेंस है, वो और ज़्यादा हमें 100% इफिशियंसी के साथ इंप्रूव होते हुए देखने को मिलेगा। तो अल्टीमेटली अगर ये मर्जर होता भी है, जो कि अभी तक ऑफिशियल नहीं हुआ है, लेकिन अगर ये मर्जर होता भी है तो हमें इसका बेनिफिट ही मिलने वाला है। साथ ही साथ अगर आप JP POWER के अंदर शेयर होल्डिंग्स पैटर्न देखेंगे तो यहां पर प्रमोटर्स कंटिन्यूसली अपने स्टेक को इंक्रीज कर रहे हैं और साथ ही साथ प्रमोटर्स का स्टेक भी हमें एज it is यहां पर देखने को मिल रहा है। तो नो डाउट अगर आपने JP POWER के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो यहां पर आप सपोर्ट लेवल को ध्यान में रखते हुए अपने पोजीशंस को कंटिन्यू करते हुए चल सकते हैं। लेकिन मैंने हमेशा कहा है कि किसी भी पेनी शेयर्स के अंदर बल्क इन्वेस्टमेंट नहीं करना है और टाइम टू टाइम आपको प्रॉफिट बुक करना भी आना चाहिए। यानी कि आप अपने प्रिंसिपल अमाउंट को सबसे पहले प्रॉफिट बुक करके बाहर निकाल लीजिए, देन रिमेनिंग अमाउंट को आप यहां पर अपने स्टॉप लॉस के अकॉर्डिंग कैरी करते हुए चल सकते हैं। तो यही स्ट्रेटेजी आपको सभी पेनी शेयर्स के अंदर फॉलो करते हुए चलना है। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं अनदर दो पेनी शेयर्स के बारे में, जिसका नाम है VIKAS LIFE CARE LIMITED और TTML के बारे में। तो VIKAS LIFE CARE LIMITED के बारे में सबसे पहले बात कर लेते हैं, जहां पर आज के दिन आपको इस शेयर के अंदर पांच परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिल रहा है और आज की तेजी के पीछे बहुत बड़ी वजह निकल कर आई है। VIKAS LIFE CARE LIMITED ने यहां पर एक बहुत बड़ी एक्विजिशन करी है, या यूं कहें कि पूरी की पूरी कंपनी ही खरीद ली है। आप देख सकते हैं VIKAS LIFE CARE LIMITED has acquiring 75% stake of Genesis for rupees twenty five crore. तो यहां पर 25 करोड़ रुपए की वैल्यू में कंपनी ने जेनेसिस के अंदर, यानी कि इस कंपनी के अंदर पिचहत्तर परसेंट का स्टेक कवर कर लिया है। और जब कोई भी कंपनी किसी का, दूसरी कंपनी के अंदर पिचहत्तर परसेंट का यानी कि मेजोरिटी स्टेक अगर कवर कर लेती है तो अल्टीमेटली हमें उसी का यहां पर मोनोपोली देखने को मिलती है। तो यहां पर VIKAS LIFE CARE LIMITED ने ये जो एक्विजिशन करी है, कहीं ना कहीं इसका benefit VIKAS LIFE CARE LIMITED के शेयर होल्डर्स को लॉन्ग टर्म में मिलने वाला है। कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट की बात करें तो रिसेंटली जो दिसंबर क्वार्टर के कंपनी ने रिजल्ट डिक्लेयर किए हैं, जहां पर कंपनी का प्रॉफिट बिफोर टैक्स तो यहां पर डिक्लाइन हुआ है, लेकिन अगर आपने इस पेनी शेयर्स के अंदर यानी कि छह रुपए के पेनी शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो यहां पर आप अपनी पोजीशंस को कंटिन्यू करते हुए चल सकते हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं अनदर पेनी शेयर्स के बारे में, या यूं कहें कि अनदर मल्टीबैगर स्टॉक्स के बारे में, क्योंकि टाटा ग्रुप का ये स्टॉक अपने इन्वेस्टर्स को मल्टीबैगर रिटर्न्स बनाकर दे चुका है और किसी टाइम पर ये शेयर्स हमें लगभग पाँच से दस रुपए पर ट्रेड होते हुए देखने को मिलता था, जो कि अभी ऑलमोस्ट हमें टू फिफ्टी पर ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहा है। लेकिन पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन में इस शेयर ने अपने इन्वेस्टर्स को बहुत ज़्यादा परेशान किया है। जब से कंपनी की अपडेट निकल कर आई है कि कंपनी अपने ड्यूज को यानी कि जो एजीआर ड्यूज है उसे कन्वर्जन कर रही है इक्विटी के फॉर्म में और इकतालीस रुपए में गवर्नमेंट को शेयर इशू कर रही है, जिसकी वैल्यू लगभग साढ़े आठ सौ करोड़ रुपए देखने को मिल रही है। बस तब से लेकर अभी तक हमें इस शेयर्स के अंदर कंटिन्यूअसली लोअर सर्किट देखने को मिल रहे हैं। तो बात करें कि TTML के अंदर क्या स्ट्रेटेजी लेकर चलना है, लेकिन उसके पहले यहां पर कुछ और चीजें जो कि TTML से रिलेटेड है वो आपको जानना बेहद ज़्यादा जरूरी है। यदि आपने TTML के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो आपको ये पता होना चाहिए कि कंपनी अपने मार्केट की यानी कि अपने सेगमेंट की मार्केट लीडर है। कंपनी वॉइस डेटा सर्विसेज देती है और साथ ही साथ कंपनी के ग्राहकों की लिस्ट में कई बड़े नाम भी हमें देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ पिछले ही कुछ महीनों में ही कंपनी ने स्मार्ट इंटरनेट बेस्ड सर्विसेज कंपनियों के लिए शुरू की है और इसको ज़बरदस्त रिस्पॉन्स भी मिल रहा है। साथ ही साथ इसमें कंपनियों को फास्ट इंटरनेट के साथ cloud based security services optimise control मिल रहा है और इसकी सबसे बड़ी खासियत यह है कि क्लाउड सिक्योरिटी पर आधारित है।
अब आप सब ये सोच रहे होंगे कि ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर्स के साथ में होता यही है कि वो बिना सोचे समझे किसी भी कंपनी के अंदर Investment कर लेते हैं और बिना सोचे समझे लॉस बुक कर लेते हैं। लेकिन अगर आपने TTML के अंदर Investment कर रखा है, आपको लॉस भी हो रहा है, तो यहाँ पर आपको पैनिक नहीं लेना है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहली चीज़ पैनिक नहीं लेना है और लॉस में कभी भी अपनी पोजिशंस को स्क्वायर ऑफ नहीं करना है। सबसे मेन चीज़, टाटा ग्रुप की ये कंपनी बहुत ही शानदार रिटर्न्स बनाकर दिए हैं और आगे भी दे सकती है, क्योंकि यहाँ पर अभी सबसे इंपॉर्टेंट चीज कंपनी के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आना बाकी है और टाटा का सुपर ऐप आना बाकी है। ये दो चीजों के ऊपर TTML का फ्यूचर डिपेंड करता है और साथ ही साथ जो क्लाउड सर्विसेज कंपनी ने स्टार्ट करी है उसको भी जिस प्रकार का रिस्पॉन्स मिल रहा है, ये शेयर्स डेफिनेटली आपको फ्यूचर में काफी अच्छे रिटर्न्स बनाकर दे सकता है। शॉर्ट टर्म में आप दो सौ चौबीस रुपए के सपोर्ट लेवल को ध्यान में रखते हुए अपने रिस्क को मैनेज कर सकते हैं। मोस्ट प्रोबेबिलिटी चांसेस है कि मंडे के दिन आपको अगेन इस शेयर्स के अंदर अपर सर्किट लगते हुए देखने को मिल सकते हैं। लेकिन अगर लोअर सर्किट लगता भी है तो जैसे ही आपको मौका मिले आप यहां पर अपने प्रिंसिपल अमाउंट को बाहर निकाल सकते हैं और 50% अमाउंट का प्रॉफिट बुक कर सकते हैं अगर आपका शॉर्ट टर्म का व्यू है तो। लॉन्ग टर्म का है तब तो आपको बिल्कुल भी पैनिक नहीं लेना है। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।